आज की कवीता का शीशक काफी सिंपल सा है सलल आलस मेरे को लगता निये कोई भी होगा जिसों आलस कभी आया ना हो तो उसी से शुरुवात करते हैं मार्क में जो होती है अर्चन काम करने में जो आता है हमें सबसे ज़्यादा मार्क में जो होती है अर्चन काम करने में जो आता है हमें सबसे ज़्यादा जी हां आलस ही है वो जो है हमेशा हमें रुकवाता या कभी चलवाता भी है जरूर इनी है हमेशा आलस रोके तो गौर से सुनिएगा क्या कहता है यह आलस अलाम बरके सोता हूँ के सुबह उठूंगा सुबह उठकर करता हूँ उसे बंद हाँ जी यह वही आलस है जिससे रहते हैं हम सब तंग व्यायाम करने में आलस उसके बाद कक्षा में जाने का आलस व्यायाम करने में आलस उसके बाद कक्षा में जाने का आलस कक्षा से आके खाना खाने में आलस खाना खाके आके पढ़ने में भी आता है आलस और तो और पढ़के उसको याद रखने में भी आलस याद रहा क्या नहीं रहा याद रहा क्या नहीं रहा उसको सोचने में भी आलस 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 अभी सुनकर लग रहा है नहीं करना चीए नहीं आलस करना चीए नहीं करना चीए करना चीए नहीं करना चीए पर पर हैं फाइदेविक अभी ये आलस पर उसे सुनाने में मुझे भी आ रहा है आप आलस सुनोगे सुन लो सुन लो मानसिक तनाओ दूर रखने में मददगार भी आलस तो नीम से मिलने वाले सुकून का सुकून में भी यही आलस मानसिक तनाओ दूर रखने में मददगार है यही आलस तो नीम से मिलने वाले सुकून में भी यही आलस जीस चीज़ को जानता है न्यूटन का भी आलस पेड के नीचे तो सो रहा हो एपल के रहा तभी वाया आलस में तुठाओ भी यही आलस दिमाग को चुस्त रखता भी यही आलस तो बैठ कर तीवी देखने में आनंद भी दिलाता है यही आलस बूजो तो सच में कुछ भी नहीं है यही आलस आखे में कुछ पंक्तियों से अपनी कवीता को विराम दूगा जो अच्छा लगे जो अच्छा लगे वो करो जो अच्छा लगे वो करो वरना साथ तो रहे गई है यह आलस धन्यवाद